हेलो हेलो बेटा संग मित्र, हेलो आशा जी, स्वाति बनकर, कैसे हैं स्वाति जी? पेपर कैसा हुआ बेटा आपका? मेरे प्यारे बच्चों जिसने भी MHCET का पेपर दिया था कैसा हुआ प्यारे बच्चों, बताइए जल्दी से, फिर आगे स्टार्ट करते हैं अपन। Hello very good morning, Radhe Radhe सबको। क्लास को शेयर कर दो बेटा, क्लास को शेयर कर दो। बिल्कुल मैगी जी रिलैक्स है बेटा, आप, आप थोड़े से कमेंट्स की जो साइज़ है वो बढ़ा दीजिए, कमेंट्स दिखाएं आप। हाँ good morning, good morning Swati ji. प्यारे बच्चों पेपर कैसा हुआ जल्दी बताइए। बहुत बढ़िया गया, क्या बात है। हेलो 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 भाई अलीसा जी आपके कमेंट्स देख रहा हूँ बेटा मैं, चलिए है ना। Very good morning, very good morning, very good morning. चलो स्टार्ट करते हैं अपन। आज अपन बेटा अपन देखने वाले हैं चैप्टर 9 से लेकर चैप्टर नंबर 14 तक, ठीक है। चैप्टर 9 से चैप्टर 14। तो सबसे पहले मैं मॉडर्न फिजिक्स से स्टार्ट कर रहा हूँ, मॉडर्न फिजिक्स से स्टार्ट कर रहा हूँ, उसके बाद सेमीकंडक्टर और फिर ऑप्टिक्स लास्ट में, ठीक है। तो इधर देखो आप मॉडर्न फिजिक्स से स्टार्ट करते हैं। क्लास को पूरा देखना, इसका फर्स्ट पार्ट नहीं देखा तो प्लेलिस्ट में जाकर देख लेना इसके बाद में, ठीक है। तो मॉडर्न फिजिक्स, मॉडर्न फिजिक्स मेरे प्यारे बच्चे, मॉडर्न फिजिक्स में आपको पता है 3 चैप्टर है। एक तो है dual nature of matter and radiations, दूसरा है एटम्स, और तीसरा कौन सा है? तीसरा है हमारा nuclei. Nidhi Verma hello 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 hello. मेरे प्यारे बच्चों सबसे पहले अपन स्टार्ट करते हैं dual nature of matter and radiations के लिए, ठीक है। तो आपको पता है सर फोटोन की जो एनर्जी रहती है वो कितनी रहती है, वो रहती है बेटा E equals to H nu, E equals to H nu, ठीक है। एच क्या है? प्लैंक्स कांस्टेंट, और न्यू क्या है? फ्रिक्वेंसी। न्यू क्या है बेटा? फ्रिक्वेंसी, ठीक है। अब मेरे प्यारे बच्चे आपको पता है सर फ्रिक्वेंसी को अपन speed of light upon wavelength भी लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो मेरे बच्चे यहाँ पर सर अपन इसको ऐसा लिख सकते हैं, E equals to H C upon lambda, E equals to H C upon lambda, ठीक है। बिल्कुल लिख सकते हैं मास्टर, बिल्कुल लिख सकते हैं मास्टर। तो ये दोनों बेसिकली, चलो ठीक है, चलो ठीक है, चलो ठीक है बेटा। पटेल साहब मैं आपके कमेंट्स इग्नोर नहीं कर रहा हूँ बेटा जी, है ना। बागड़ साहब कह रहे हैं थ्योरी ज़्यादा आती है, अच्छा तो थ्योरी हुई या नहीं हुई है बेटा आपसे? नोट्स में से क्वेश्चंस थे या नहीं थे बागड़ साहब? बेटा नोट्स में से क्वेश्चंस थे या नहीं थे बताइए मेरे प्यारे बच्चे। ये दोनों ही क्या है? फोटोन की एनर्जी, एनर्जी ऑफ फोटोन। अब बेटा कभी कभी क्या करता है वो आपको एनर्जी पूछता है इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, ठीक है।
एनर्जी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में पूछता है फोटोन की, तो आपको एच और सी की वैल्यू पुट नहीं करनी है, ध्यान रखना। तो क्या करना है सर, ये फॉर्मूला लगाना है वन टू फोर जीरो अपॉन में लेमड़ा। मेरे बच्चे लेमड़ा किसमें होना चाहिए, नैनोमीटर में। प्यारे बच्चे यदि लेमड़ा नैनोमीटर में है तो एनर्जी किसमें आएगी, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आएगी। किसमें आएगी बेटा, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आएगी, ठीक है। अच्छा स्वाति जी कह रहे हैं सारे नोट्स ही आए थे। चलो मेरे प्यारे बच्चों, यदि अपन आगे बढ़े, यदि अपन आगे बढ़े, यदि अपन आगे बढ़े, मान लो कि सर लैम्बडा नैनोमीटर में नहीं हो के अंगस्ट्रम में हो तो क्या करेंगे, तो बेटा आपको ये फॉर्मूला लगाना है one two four double zero upon में लैम्बडा, ठीक है। अब मेरे बच्चे यहाँ पे लैम्बडा किसमें होना चाहिए, अंगस्ट्रम में, तब एनर्जी किसमें आएगी, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। यदि लैम्बडा अंगस्ट्रम में हो तो ये फॉर्मूला लगाना है फोटोन की एनर्जी निकालने के लिए, नैनोमीटर में हो तो ये लगाना है, बाकी नॉर्मल ये फॉर्मूले हैं, ठीक है। इसके बाद में मेरे प्यारे बच्चे आगे बढ़ते हैं अपन, इसके बाद में मेरे प्यारे बच्चे अपन आगे बढ़ते हैं। ये तो हो गई फोटोन की एनर्जी। अब बेटा फोटोन का आपको मोमेंटम भी ध्यान रखना है, ठीक है। एच अपॉन लेमड़ा से अपन लिख सकते हैं, या फिर अपन लिख सकते हैं बेटा energy upon speed of light, energy upon speed of light से, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ये भी आपको ध्यान रखना है मुन्ना। मेरे प्यारे बच्चे आगे यदि मैं बात करूं, आगे यदि मैं बात करूं, आपको नंबर ऑफ फोटॉन्स पूछ सकता है पर यूनिट टाइम में, number of photons per unit time में पूछ सकता है, तो आपको ये फॉर्मूला लगाना है P lambda upon H C, P lambda upon H C. मेरे बच्चे यहाँ पर आपको वन अपॉन एच सी की वैल्यू ध्यान रखनी है, वो होएगी फाइव मल्टीप्लाई टेन की power twenty four, five multiply ten की पावर ट्वेंटी फोर, और पी मतलब पावर और लेमड़ा वेवलेंथ आपको दे देगा, ठीक है। इससे आप क्या निकाल सकते हैं, number of photons per unit time, है ना। बातें मत करो भाई क्लास में, बातें मत करो बेटा। आज क्या है, सामने की जो एलईडी है, जो कमेंट्स जिसमें दिखते हैं, वो आज बंद है, तो आप क्लास पे फोकस करें, सारे फॉर्मूले मैं रिवाइज करवा दूंगा मेरे बच्चे। उसके बाद में सर यदि अपन बात करें, उसके बाद में यदि अपन आगे बात करें तो प्यारे बच्चे फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन क्या थी, फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन क्या थी, ये थी सर फोटोन की एनर्जी जो होती है वो दो भागों में बनती है, एक तो इलेक्ट्रॉन्स को वर्क फंक्शन में और एक इलेक्ट्रॉन्स को काइनेटिक एनर्जी देने में, ना। तो ये, तो ये है फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन, इसको ध्यान रखेंगे आप मेरे बच्चे। इसको अपन ऐसे भी लिख सकते हैं, H nu equals to H nu naught और प्लस में काइनेटिक एनर्जी।
प्यारे बच्चे इसको ऐसे भी लिख सकते हैं H C upon lambda equals to H C upon lambda naught, ठीक है, और प्लस में काइनेटिक एनर्जी। मेरे प्यारे बच्चे एक चीज़ और ध्यान रखनी है आपको, एक चीज़ और ध्यान रखनी है, क्या ध्यान रखनी है, एक चीज़ ध्यान रखनी है। काइनेटिक एनर्जी को बेटा आप ऐसे लिख सकते हैं E V naught, E V naught, V naught क्या बेटा, स्टॉपिंग पोटेंशियल। क्या है बेटा, स्टॉपिंग पोटेंशियल। वापस बोल बेटा, स्टॉपिंग पोटेंशियल, स्टॉपिंग पोटेंशियल, ठीक है, stopping potential very important formula है, ध्यान रखना। स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या होता है, negative potential on which photo electric current becomes zero, है ना, उसी को अपन क्या बोलते हैं, उसी को अपन क्या बोलते हैं, स्टॉपिंग पोटेंशियल। बेटा चमक रहा है मेरे प्यारे बच्चे, चमक रहा है क्या, जल्दी बता। Hashtag clear, hashtag got it. क्या इधर घुस रहा है प्यारे बच्चे, मुझे बता, चमक रहा है क्या बेटा? हाँ स्वाति जी कह रहे हैं अच्छा ही रिजल्ट आएगा। क्या बात है, क्या बात है स्वाति, क्या बात है स्वाति, वाह स्वाति वाह। मेरे बच्चों क्लियर है क्या प्यारे बच्चों, चमका क्या ये चमका, ठीक है। तो ये बेसिकली फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन के ही फॉर्म है। क्या विजय मास्टर आगे बढ़ सकते हैं बेटा? Dual nature of matter and radiations के मैंने फॉर्मूले लिखे हैं, अभी आगे बढ़ते हैं अपन। चलो भाई चलो, चलिए भाई चलिए चलिए, गॉट it. क्या बात है अलीसा जी, क्या बात है, क्या बात है बेटा, बेटा क्या बात है, ठीक है। उसके बाद में मेरे प्यारे बच्चे, मेरे प्यारे बच्चे वर्क फंक्शन ध्यान रखेंगे आप। वर्क फंक्शन को अपन क्या लिख सकते हैं, phi equals to H nu naught, ठीक है। न्यू नॉट क्या है, थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी। क्या है बेटा, थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी, ठीक है। Minimum frequency which is required for the emission of electron from the metal surface, ठीक है। और फाई क्या है, वर्क फंक्शन। मेरे बच्चे फाई क्या है, work function, minimum energy which is required for the emission of electron from the metal surface, metal surface, work function, ठीक है। इस क्लास को अलग से रिकॉर्डेड डलवा देंगे तो देख लेना, ठीक है, और प्लेलिस्ट में भी आ जाएगी। पार्ट वन अपने कर लिया है, पार्ट वन नहीं देखा है फर्स्ट चैप्टर से एट चैप्टर तक तो उसको भी देख लेना। और आज अपन कवर लेंगे, कर लेंगे चैप्टर नाइन से लेकर चैप्टर फोर्टीन तक। उसके बाद में इलेवन के भी, क्लास इलेवन के भी दो लेक्चर कर लेंगे, है ना। तो टोटल चार वीडियो में सारे फॉर्मूले कवर कर लेंगे। मेरे बच्चे ये बात ध्यान रखना। इसके अलावा सर अपन, इसके अलावा सर, इसके अलावा सर अपन फाई को ये भी लिख सकते हैं H C upon lambda naught, H C upon lambda naught. Lambda naught क्या है? Threshold wavelength, threshold wavelength, maximum wavelength which is required for the emission of electron from the metal surface. मेरे प्यारे बच्चे कुछ चीजें और ध्यान रखनी है आपको। यदि आपको फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन करवाना है, फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन, तो प्यारे बच्चे तीन चीजें ध्यान रखनी है आपको। एक तो क्या, फ्रिक्वेंसी जो है वो थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी से क्या होनी चाहिए, ज़्यादा या फिर उसके इक्वल। मेरे प्यारे बच्चे वेवलेंथ जो है लैम्बडा वो थ्रेशोल्ड वेवलेंथ से कम या फिर उसके इक्वल होनी चाहिए, ठीक है। तीसरी चीज आपको ध्यान रखनी है, जो फोटोन की जो एनर्जी है वो वर्क फंक्शन से क्या होनी चाहिए, ज़्यादा होनी चाहिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, मैं बता रहा हूँ प्यारे बच्चे, इस चैप्टर का सार है, ठीक है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यदि आपने ये नहीं किए हैं तो इसका मतलब कुछ नहीं पढ़ा है, ठीक है। Very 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 important point है ये जो मैंने कहा है, ये जो मैंने लिखा है, इसको दिल में बसा लेना, माथे में चिपका लेना। दिल में बसा लेना बेटा, माथे में चिपका लेना। दिल में बसा लेना बेटा, माथे में चिपका लेना। दिल में बसा लेना बेटा, माथे में चिपका लेना, ठीक है। क्या सर आप पागल हो गए हो? नहीं। <laughs> क्या बात है लिसा जी, क्या बात है। Thank you so much बेटा, thank you so much, thank you. Patel साहब, खान साहब, कश्यप बेटा, हुसैन सेफ साहब, प्रियंका जी, बागड़े साहब। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं मेरे बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों, आगे बढ़ते हैं अपन। आगे देखो आगे क्या कह रहा है। आगे प्यारे बच्चों, आगे प्यारे बच्चों ये हो गया, ठीक है। अब आपको सर डी ब्रोगली वेवलेंथ ध्यान रखनी, ठीक है। वो क्या होती है, lambda equals to H upon P, H upon P, ठीक है सर। पी का मतलब क्या, मोमेंटम। मेरे बच्चे अपन मोमेंटम को क्या लिख सकते हैं, H upon M V, product of mass and velocity, ठीक है, लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं सर। उसके बाद में sir H upon M V की जगह लिख सकते हैं रूट में टू एम के, रूट में टू एम के, ठीक है। एम का मतलब मास, के का मतलब काइनेटिक एनर्जी, के का मतलब क्या बेटा, काइनेटिक एनर्जी। इसकी जगह अपन लिख सकते हैं बेटा एच अपॉन रूट में टू एम और के की जगह लिख सकते हैं sir Q multiply V, V का मतलब वोल्टेज है, ध्यान रखना। यहाँ पे वी का मतलब क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है। तो कॉन्फ्यूज मत होना। और यहाँ पे वी का मतलब क्या है, वेलोसिटी, ठीक है, कॉन्फ्यूज मत होना। ये सारे किसके फॉर्मूले हैं, डी ब्रोगली वेवलेंथ के, डी ब्रोगली वेवलेंथ के।
मेरे प्यारे बच्चे आगे बढ़ते हैं अपन। इस फॉर्मूले से एक और कॉन्सेप्ट मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। इस फॉर्मूले में यदि आप एच, एम और क्यू की वैल्यू पुट करते हैं तो फॉर इलेक्ट्रॉन के लिए डी ब्रोगली वेवलेंथ का एक फॉर्मूला आता है स्पेसिफिक फॉर इलेक्ट्रॉन, वो आता है लैम्बडा इक्वल्स टू 12.27 अपॉन में रूट में पोटेंशियल डिफरेंस। मेरे बच्चे ये होगा अंगस्ट्रम में, किस में होगा बेटा? अंगस्ट्रम में, ठीक है। इस सीधा फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं। हैशटैग चमका। चलिए भाई चलिए, क्या बात है, हमारे IT team के मुख्य कार्यकर्ता आए हैं आज, ठीक है, तो उनका मैं स्वागत करता हूं। क्या बात है। अरे भाई क्या बातें कर रहे हो रे तुम लोग कमेंट सेक्शन में, सिंगल मिंगल। बेटा इंस्टा आइडिया मत मांगो, आपस में पढ़ाई करो। ये कौन है, ये कौन है? चलिए भाई मेरे प्यारे बच्चों, ये तो था इलेक्ट्रॉन के लिए। प्रोटॉन के लिए भी ध्यान रखना है, फॉर प्रोटॉन, फॉर प्रोटॉन, कौन सा टॉन? प्रोटॉन, वापस बोलो प्रोटॉन। तो मेरे बच्चे यहाँ पर वैल्यू पुट करते हैं प्रोटॉन के लिए, तो बेटा आपके लिए आंसर आएगा, रिजल्ट आएगा सीधा 0.286 अपॉन में रूट में, अपॉन में रूट में पोटेंशियल डिफरेंस, और ये भी किसमें आएगा? अंगस्ट्रम में। बेटा दोनों फॉर्मूले ध्यान रखने हैं। और ये चैप्टर होता है आपका dual nature of matter and radiations खत्म, ठीक है। तो कैसे लगे आपके वो फॉर्मूले और कैसी लगी स्लाइड्स, ठीक है, समझ में आए या नहीं आए, और रिवीजन हुआ या नहीं हुआ जल्दी बताइए। अब अपन आगे स्टार्ट करते हैं एटम्स। मेरे प्यारे बच्चों क्लियर है क्या? अरे भाई गॉट it, चमकेला प्यारे बच्चों, चमकीला चमकीला चमकीला, मुझे बताइए प्यारे बच्चे क्लियर है क्या? एलईडी तो आज चल नहीं रही है, एलईडी तो आज चल नहीं रही है। चलो भाई, चलो भाई, चलिए चलिए चलो आगे बढ़ते हैं अपन मेरे प्यारे बच्चों, अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, पानी पी लेते हैं उसके बाद में आगे बढ़ते हैं ना, वरना क्या गर्मी बहुत है। चलो तो आप देख सकते हैं ये एक स्लाइड, ये दूसरी स्लाइड खत्म। अब आगे बढ़ते हैं, अब लेते हैं आपका फेवरेट चैप्टर एटम्स। कौन सा चैप्टर है बेटा? बेटा एटम्स, ठीक है, एटम, एटम्स, ठीक है।
एटम्स क्या है, एटम्स क्या है, तो क्या है बताइए आप, आप ही बताएंगे और क्या बताएंगे, ठीक है। तो मेरे बच्चे इसमें सबसे पहले अपन ये करते हैं, आपको पता है एक एटम मैं बना देता हूँ, एक खूबसूरत एटम मैं बना देता हूँ यहाँ पे। क्या बात है विजय सर, आप कितने टैलेंटेड हैं सर, एक ही तो दिल है, कितनी बार जीतेंगे आप, है सर? क्या करूँ बेटा, मैं ऐसा ही हूँ। तो मेरे प्यारे बच्चे बीच में है ये न्यूक्लियस, ये क्या है? न्यूक्लियस, क्या है बेटा? न्यूक्लियस, क्या है बेटा? न्यूक्लियस, ठीक है। और ये है ऑर्बिट, इन ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन क्या करता है? रिवॉल्व करता है। क्या करता है बेटा? रिवॉल्व करता है, ठीक है सर। ऐसा दिखता है आपका एटम, ऐसा क्या दिखता है? एटम, एटम ऐसा दिखता है। अब मेरे बच्चे, मेरे प्यारे बच्चे, मेरे प्यारे बच्चे, यहां पर यदि मैं बात करूं एटम की, तो एटम में आपको पता है इलेक्ट्रॉन हर किसी ऑर्बिट में रिवॉल्व नहीं करता है। तो सर कौन से ऑर्बिट में रिवॉल्व करता है? केवल उसी ऑर्बिट में रिवॉल्व करता है जिसके लिए ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम कितना हो, एच अपॉन टू पाई का एन टाइम्स, ठीक है। तो सबसे पहले तो ध्यान रखना एंगुलर मोमेंटम क्वांटाइज्ड रहता है, ठीक है। मतलब अपन कह सकते हैं M V R equals to H upon two pi का एन टाइम्स, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है, ये चीज़ आपको क्या ध्यान रखनी है, ये ध्यान रखनी है, ठीक है। उसके बाद में मेरे प्यारे बच्ची, मेरे प्यारे बच्चे, जहां से क्वेश्चन आते हैं वो मैं बताता हूं। सबसे पहले प्यारे बच्चे आपको रेडियस पूछेगा कि सर इस ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है तो तेरे में हिम्मत है तो रेडियस बता। तो बच्चे रेडियस को आपको ध्यान रखना है zero point five two nine multiply N square upon Z. बेटा ये अंगस्ट्रम में आएगी, किस में आएगी बेटा? अंगस्ट्रम में। जेड क्या है? एटॉमिक नंबर, एन क्या है? Number of orbit. बेटा तू ऐसे कह सकता है R is proportional to N square. R जो एन स्क्वायर के क्या है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। मेरे बच्चे क्या है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। क्या है बेटा? Directly proportional. वापस बोल एक बार, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, जोर से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, मैं नहीं सुनिया, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, ठीक है। अब सर मैं विश्वास के साथ में कह सकता हूं कि आप पागल हो गए हो। वर्षा जी क्या हुआ बेटा? अरे ओ वर्षा, वर्षा तो ये तो हो गई बेटा रेडियस। अब मेरे बच्चे यहाँ पर आपको मान लो वेलोसिटी पूछ ले तो किसी ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है, तो बच्चे आपको क्या करना है, ये FORMULA लगाना है 2.18 मल्टीप्लाई 10 की पावर 6 Z by N, Z by N, ठीक है, ये ध्यान रखना है। देखो बेटा मैं सारा काम आसान कर दिया, मैंने पूरी ट्वेल्थ को एक लेक्चर में करवा दिया, ठीक है, इलेवन ट्वेल्थ के फॉर्मूले मैं आपको दे दूंगा। उसके अलावा मैंने काफ़ी सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवा दिए, ठीक है, बुक सॉल्यूशन दो लेक्चर बचे हैं वो मैं ले लूँगा। इसके अलावा क्रैश कोर्स पूरा करवा दिया, मेन कोर्स को पूरा करवा दिया। बस आपको मेहनत करनी है बेटा, क्या करनी है, आपको मेहनत करनी है दिल से, है ना। अब जो नए बच्चे हैं, अपने जो छोटे भाई बहन हैं, उनको भी आप कह सकते हैं अब नया बैच स्टार्ट होने वाला है Jay Academy for Nursing पर। न्यू सेशन में काफ़ी सारी नई चीज़ें हैं जिसमें डीपीपी को वीडियो सॉल्यूशन के थ्रू हम देंगे, है ना, तो बच्चे आ सकते हैं। इधर देखें आगे बढ़ते हैं। तो ये बात ध्यान रखना बेटा, वी का मतलब वेलोसिटी है, वी का मतलब क्या है, वेलोसिटी। वेलोसिटी कौन सी सिटी, वेलोसिटी। मेरे प्यारे बच्चे आगे यदि बात करें तो एनर्जी पूछ ले तो क्या करेंगे मास्टर, हिम्मत है तो इसमें बता। तो बेटा टोटल एनर्जी का FORMULA ध्यान रखना है आपको, माइनस का 13.6, माइनस का 13.6 मल्टीप्लाई में Z square upon N square. मेरे बच्चे ये आएगी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, किस में आएगी, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, ठीक है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आएगी। प्यारे बच्चे एक रिलेशन आपको ध्यान रखना है, मैं नोट करके लिखवा देता हूं, नोट करके लिखवा देता हूं एक रिलेशन। रिलेशन क्या है, रिलेशन ये एक पोटेंशियल एनर्जी जो है वो डबल है बट नेगेटिव है काइनेटिक एनर्जी की, ठीक है, और पोटेंशियल एनर्जी जो है डबल है टोटल एनर्जी की, ठीक है, बट पॉजिटिव है। तो ये रिलेशन आपको ध्यान रखना है, ठीक है, इससे कोई भी एनर्जी आप निकाल सकते हैं। मेरे प्यारे बच्चों इसके बाद में यदि अपन आगे बढ़े, इस पे इसके बाद में अपन आगे बढ़े तो आपको स्पेक्ट्रल लाइंस पूछ सकता है। क्या पूछ सकता है, स्पेक्ट्रल लाइंस, स्पेक्ट्रल लाइंस, ठीक है, लाइंस। अब स्पेक्ट्रल लाइंस कैसे निकालते हैं, ठीक है, जैसे मान लो सर ये एक ऑर्बिट, ये दूसरा ऑर्बिट, ये तीसरा ऑर्बिट, ये फोर्थ ऑर्बिट, ये मान लेते हैं ऑर्बिट है, ये क्या है, ऑर्बिट, ठीक है। N equals to four, n equals to one, ऐसे मैंने मान लिया, ठीक है, ऐसा मैंने मान लिया, ये फोर्थ ऑर्बिट, ये फर्स्ट ऑर्बिट है। तो मेरे प्यारे बच्चे यदि आपको स्पेक्ट्रल लाइंस निकालनी है, आपको क्या निकालनी है, स्पेक्ट्रल लाइंस निकालनी है, तो आप ये वाला FORMULA अप्लाई कर सकते हैं। कौन से वाला, कौन से वाला, ये वाला, ठीक है। एन का मतलब क्या, नंबर ऑफ स्पेक्ट्रल लाइंस, ठीक है, एन और एन माइनस वन अपॉन में टू, ठीक है। ये FORMULA आप क्या कर सकते हैं बेटा, अप्लाई कर सकते हैं, है ना। तो अब एन कैसे निकालेंगे, एन बेटा स्मॉल एन जो है वो कैसे निकालेंगे आप, एन टू, ठीक है, minus N one plus one. N two क्या है, हायर ऑर्बिट, एन वन क्या है, लोअर ऑर्बिट, ठीक है। जैसे मान लो फोर्थ ऑर्बिट से फर्स्ट ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन आ रहा है, तो एन टू कितना हो जाएगा बताइए, एन टू कितना हो जाएगा जल्दी बताइए, और एन वन कितना हो जाएगा, इसको आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। आशा करता हूँ सही बताएंगे। तो ये FORMULA ध्यान रखना बेटा, इस फॉर्मूले को आप ध्यान रखना, नंबर ऑफ स्पेक्ट्रल लाइंस निकालनी है तो, ठीक है। आगे बढ़े, बातें मत करो भाई, बातें मत करो रे, आज एलईडी चल नहीं रही है सामने तो कमेंट्स में देख नहीं पा रहा हूँ। सर जेड क्या, जेड एटॉमिक नंबर है पोल बेटा, एटॉमिक नंबर है जेड, ठीक है। चलो चलो भाई चलो, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं अब, अब आगे बढ़ते हैं भाई, अब आगे बढ़ते हैं। तो ये हो गया आपका एटम्स, ये क्या खत्म हो गया, एटम्स खत्म हो गया, एटम्स खत्म हो गया। अब अपन मॉडर्न फिजिक्स का लास्ट चैप्टर लेते हैं, वो कौन सा, न्यूक्लियाई। वो कौन सा है, न्यूक्लियाई, ठीक है। देखो वो आ गया, कौन, न्यूक्लियाई, ठीक है। देखो वो आ गया, न्यूक्लियाई आ गया, न्यूक्लियाई आ गया। तो मेरे बच्चे न्यूक्लियाई में सबसे पहले अपन जो सीखने वाले हैं वो अपन को पता है न्यूक्लियस की रेडियस, वो क्या होती है सर, वो होती है sir R equals to R naught और ए की पावर वन बाई थ्री, ठीक है। अब बेटा are not क्या है, कांस्टेंट है, तो अपन कह सकते हैं आर प्रोपोर्शनल टू ए की power one by three, cubic root होता है, ध्यान रखना इसका मतलब। ए का मतलब क्या बेटा, एटॉमिक मास, एटॉमिक मास या मास नंबर कह सकते हैं, मास नंबर, ठीक है। मेरे बच्चे, प्यारे बच्चे, आर का मतलब क्या है, रेडियस, are का मतलब क्या है बेटा, रेडियस, ठीक है, रेडियस ऑफ न्यूक्लियस। बेटा इसके आगे एक और चीज अपन को सीखनी है, इसके आगे एक और चीज अपन को सीखनी है। Are not की वैल्यू ध्यान रखना वन पॉइंट टू मल्टीप्लाई टेन की पावर, टेन की पावर माइनस फिफ्टीन मीटर, ठीक है, या वन पॉइंट टू फर्मी मीटर कह सकते हैं। बेटा आगे ध्यान रखनी है आपको डेंसिटी, क्या ध्यान रखनी है, density, density of nucleus, density of nucleus. बेटा डेंसिटी जो रहती है वो सारे एटम्स के लिए फिक्स रहती है, डेंसिटी जो रहती है वो सारे एटम्स के लिए फिक्स रहती है, वो कितनी रहती है, टेन की पावर सेवनटीन के जी पर, के जी पर बताइए डेंसिटी क्या होती है, KG per metre cube, KG per metre cube, ठीक है बेटा। चलो भाई केजी पर मीटर क्यूब, ठीक है। और ये डेंसिटी सारे एटम्स के लिए क्या रहती है, सेम रहती है। अच्छा श्वेता जी कोई बात नहीं, कोई बात नहीं बेटा श्वेता जी, हाँ कोई बात नहीं बेटा ना, कोई बात नहीं। चलो तो ये बात ध्यान रखना। अब मेरे प्यारे बच्चों आगे बढ़ते हैं अपन, अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं ना। तो उसके बाद में प्यारे बच्चों एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी है, वो क्या ध्यान रखनी है, जैसे मान लो कोई एक एलिमेंट ऐसे लिखा हुआ है, इसके बेस पे जेड है और पावर में ए है, ठीक है। तो एक्स है एलिमेंट, एक्स क्या है, एक एलिमेंट है, एक्स क्या है बेटा, एलिमेंट, ठीक है, ठीक है मास्टर। बेटा जेड क्या है यहाँ पर, मुझे बताना जेड क्या है, एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर, ठीक है बेटा। जेड क्या है बेटा, एटॉमिक नंबर। मेरे बच्चे ए क्या है यहाँ पर, ए है मास नंबर, ए क्या है बेटा, मास नंबर, ठीक है। वापस बोल एक बार, मास नंबर, मैं नहीं सुनिया, मास नंबर, ठीक है बेटा। तेरे को यहाँ पर यदि, अ, पता है क्या कि सर मास नंबर क्या होता है, तो ध्यान रखना mass number basically sum of protons और न्यूट्रॉन्स, उसी को क्या बोलते हैं, मास नंबर, है ना बेटा। बेटा एक चीज ध्यान रखना लाइफ में, sum of protons plus neutrons को अपन क्या बोलते हैं, न्यूक्लियॉन्स। क्या बोलते हैं बेटा, न्यूक्लियॉन्स, ठीक है। ये बात ध्यान रखना बेटा लाइफ में, है ना, प्लीज प्लीज बेटा, प्लीज बेटा, विजय सर की बात नहीं मानेगा, मानेगा ना तू, प्लीज, है ना। चलो आगे बढ़े फिर प्यारे बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों आगे बढ़े। कमेंट शो हो रहा है बेटा, कमेंट शो हो रहा है, लेकिन एलईडी में नहीं, मैं फ़ोन में देख रहा हूँ तुम्हारे कमेंट्स। एलईडी आज बंद हो गई, चलो है ना, चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ तो प्यारे बच्चों ये बात ध्यान रखना, मान लो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स मेरे को निकालना है तो कैसे निकालूंगा, ए माइनस जेड से, ए माइनस जेड से, ठीक है मास्टर, ठीक है। अब प्यारे बच्चों, प्यारे मेरे बच्चों, मेरे बच्चों, मेरे बच्चों, प्यारे बच्चों, इधर देखो, आगे बढ़ते हैं अपन। अब आगे सर क्या, आगे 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 क्या, आपको एक रिलेशन पता है मास एनर्जी का रिलेशन, वो क्या है, E equals to M C square, E equals to M C square, ये होता है, ठीक है सर। इसके बाद में प्यारे बच्चों, इसके बाद में आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, मास डिफेक्ट। क्या ध्यान रखना है, मास डिफेक्ट, मास डिफेक्ट, ठीक है, जिसे बेसिकली अपन डेल्टा एम कहते हैं। क्या कहते हैं, डेल्टा एम। तो डेल्टा एम क्या होता है, mass of nucleons, mass of nucleons Minus mass of nucleus, mass of nucleus. मेरे प्यारे बच्चे मास ऑफ न्यूक्लियॉन्स को अपन क्या लिख सकते हैं? मास ऑफ न्यूक्लियॉन्स को ऐसे लिख सकते हैं जेड एम पी, ठीक है, plus A minus Z M N, ठीक है, और माइनस में एम, ठीक है। यही अपन को क्या देगा? मास डिफेक्ट, डेल एम, ठीक है, डेल एम। हैशटैग क्लियर मेरे प्यारे बच्चों, क्लियर है क्या? क्या ये चमक रहा है? गाइस, गाइस मुझे बताइए, हैशटैग क्लियर बेटा, ये चमक रहा है क्या? प्यारे बच्चे, प्यारे बच्चे मुझे बता रही है चमक रहा है क्या? हैशटैग क्लियर। मैं पढ़ाने में खो जाता हूं, मुझे बताइए प्यारे बच्चों। बातें कर रहे हो तुम लोग तो आपस में, दिख नहीं रहा है, कैसे दिख नहीं रहा है? परी दिखाई देगा बेटा, आप एक बार देखें परी, अरे ओ परी, चलो भाई चलो आगे बढ़ते हैं अपन, अब आगे बढ़ते हैं। हैशटैग क्लियर बोल दिया बच्चों ने। मेरे बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों, मेरे बच्चों, आगे यदि अपन बढ़े तो विजय द मास्टर जो है, विजय द मास्टर अर्थात में मैंने यदि कहा कि बाइंडिंग एनर्जी निकालनी, तो बाइंडिंग एनर्जी कैसे निकालेंगे? बाइंडिंग एनर्जी क्या करो, मास डिफेक्ट को मल्टीप्लाई कर दो स्पीड ऑफ लाइट के स्क्वायर से, तेरे पास क्या आ जाएगा? बाइंडिंग एनर्जी। क्या आ जाएगा बेटा? बाइंडिंग एनर्जी, ठीक है मेरे बच्चे। बाइंडिंग एनर्जी आपको generally electron mega electron volt में पूछता है, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में पूछता है। तो मेरे बच्चे यहाँ पर आपको क्या करना है, बाइंडिंग एनर्जी यदि आपको निकालनी है मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में तो आपको कुछ नहीं करना है, डेल एम निकालो मास डिफेक्ट, उसको मल्टीप्लाई कर दो 931.5 से, आपके पास में मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट आ जाएगी, खत्म, टाटा बाय बाय, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है बेटा। बाइंडिंग एनर्जी, कौन सी एनर्जी? बाइंडिंग एनर्जी। बेटा किसको दिखाई नहीं दे रहा है? प्राची सिंह, प्राची सिंह बेटा क्या आपको दिखाई नहीं दे रहा है? क्या बेटा आपको दिखाई नहीं दे रहा है? बेटा, बेटा आंखें चेक करानी है बेटा, आपको दिखाई नहीं दे रहा क्या? बताइए मुझे। बाइंडिंग एनर्जी क्या सच में भी दिखाई नहीं दे रहा है? जल्दी बताइए मुझे। बाइंडिंग एनर्जी, बाइंडिंग एनर्जी, ठीक है। जनरली ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है।
अच्छा लास्ट फॉर्मूला नहीं दिख रहा था। और चलो चलो भाई, चलो चलो बेटा, चलो चलो। अर्चना शुक्ला, क्या बात है, शुक्ला अर्चना। चलो आगे बढ़े फिर, इंपॉर्टेंट है ये, ध्यान रखना, ये अच्छा नहीं लग रहा था इसलिए मैंने साफ कर दिया। मेरे प्यारे बच्चों आगे बढ़ते हैं अपन। अब आपको एक चीज ध्यान रखनी है, binding energy per nucleon, binding energy per nucleon. मेरे बच्चे बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन पूछे तो आपको क्या करना है, बाइंडिंग एनर्जी निकालो और उसको डिवाइड कर दो मास नंबर से, आपके पास क्या जाएगी, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन। मेरे प्यारे बच्चे बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन जो है वो क्या बताती है, स्टेबिलिटी। क्या बताती है बेटा, क्या बताती है बेटा, स्टेबिलिटी, ठीक है। Not binding energy per nucleon basically क्या बताती है, स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी, ठीक है। जो ज़्यादा स्टेबल उसकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन ज़्यादा होगी, ठीक है। जैसे एक मैं खतरनाक एग्जांपल की बात करूं, खतरनाक, खतरनाक, ठीक है, कैसा नाक, खतरनाक, ठीक है। हेलो गाइस, कैसे हैं आप, कैसे हैं बेटा, कैसे हैं? मास डिफेक्ट का फॉर्मूला बताया है मैंने बेटा, मास डिफेक्ट का मैंने बता दिया फॉर्मूला। मेरे बच्चे आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चे, आगे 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 खतरा है, आगे खतरा है। तो प्यारे बच्चे एक बात आपको ध्यान रखनी है नोट में, एफ ई फिफ्टी सिक्स जो होता है मोस्ट स्टेबल न्यूक्लियस होता है, ठीक है। उसकी बाइंडिंग एनर्जी कितनी होती है, एफ ई फिफ्टी सिक्स, ठीक है, most stable nucleus, stable nucleus होता है। तो बेटा उसकी बाइंडिंग एनर्जी कितनी होती है बेटा, उसकी होती है sir binding energy per nucleon 8.8 mega electron volt, 8.8 mega electron volt, ठीक है। ये ध्यान रखने का, ये ध्यान रखने का बेटा। आपको किसी न्यूक्लियर रिएक्शन में मान लो ये पूछ ले सर कितनी एनर्जी रिलीज हुई, ठीक है, कितनी एनर्जी रिलीज हुई, तो आपको क्या करना है, बाइंडिंग एनर्जी निकालनी है प्रोडक्ट की, बाइंडिंग एनर्जी निकालनी है प्रोडक्ट की, माइनस कर देनी है बाइंडिंग एनर्जी निकाल के रिएक्टेंट की, ठीक है। बाइंडिंग एनर्जी रिएक्टेंट की निकाल के क्या कर देना है, माइनस कर देना है, ठीक है। तो आप क्या निकालेंगे, released energy in the nuclear reaction, ठीक है बेटा। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ये हो गया हमारा न्यूक्लियर फिजिक्स भी ख़त्म और मॉडर्न फिजिक्स मैंने पूरा करवा दिया। तो आप कैसा महसूस कर रहे हैं पहले मुझे बताइए। मेरे बच्चों तीन चैप्टर अपन ने कवर कर लिए हैं, मुझे बताइए पहले कैसा महसूस कर रहे हैं आप, जल्दी। आप कैसे हो सर? मैं बहुत अच्छा हूँ बेटा, मैं मैं बहुत अच्छा हूँ, है ना।
बेटा? हेलो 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 प्यारे बच्चों, गाइस, बेटा पीयूष शर्मा जी एक बार आप वापस देखें बेटा, बहुत ज़्यादा इजी है ये, पूरी साल जो अपन ने पढ़ा वही उसका फॉर्मूला है, फॉर्मूले क्लास करवा रहा हूँ बेटा, है ना। चलो फॉर्मूला बता दिया बेटा, परिजी मास डिफेक्ट का फॉर्मूला मैंने देखा बता दिया, आप देखें जाके, मैंने बता दिया बेटा ना। हाँ यूपी के लिए है, एमपी के लिए है, महाराष्ट्र के लिए, भारत के किसी भी स्टेट bsc nursing के लिए है ये, है ना। अच्छा सर के लिए क्लैपिंग होनी चाहिए, क्या बात है, क्या बात है जयश्री जी, क्या बात है। चलो आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं अपन सेमीकंडक्टर। पहले बताओ मुझे ये दिखाई दे रहा है क्या? ये मैं खुद लिख के आया हूँ, है ना, ये खुद मैं आपके लिए तैयार करके लेके आया हूँ। पहले बताओ मुझे ये दिखाई दे रहा है क्या आपको? मेरे प्यारे बच्चे ये जो है आपको दिखाई दे रहा है क्या? पहले बताओ बेटा, क्लियर है? ये दिखाई दे रहा है क्या आपको बोर्ड पे जो है गाइज? चलो दिखाई देगा, हाँ दिखाई दे रहा है, हाँ ये मैं खुद लिख के लेके आया हूँ आपके लिए बेटा, बहुत मेहनत करते हैं आप लोगों के लिए। मैंने कहा क्या है, कम टाइम में अपन रिवाइज रिवाइज करवा देंगे ना बेटा। चलो हो गई, चलिए। हाँ तो मेरे प्यारे बच्चों सबसे पहले मॉडर्न फिजिक्स कर ली, आप सेमीकंडक्टर कर लेते हैं, उसके बाद में ऑप्टिक्स कर ले कर लेंगे अपन, ठीक है। तो बेटा फर्स्ट ऑफ ऑल सेमीकंडक्टर क्या होता है आपको पता है, ठीक है, जो कि बेसिकली कंडक्टर नहीं होता है और इंसुलेटर भी नहीं होता है, ठीक है, लेकिन काम दोनों की तरह कर सकता है, है ना। चलो तो बेटा बेटा जी सेमीकंडक्टर में यदि सबसे पहले जो फॉर्मूला है उसकी बात करें, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में आपको ध्यान रखना है बेटा, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में number of electrons, number of hole और इंट्रिंसिक चार्ज कैरियर के नंबर तीनों इक्वल होंगे, है ना बेटा। बेटा थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना बेटा, थोड़ा सा प्लीज कौशलिया जी, थोड़ा सा, है ना। तो बेटा number of electrons, number of holes and intrinsic charge carrier का जो नंबर है इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में वो क्या होगा, इक्वल होगा, ठीक है मास्टर।
मेरे प्यारे बच्चे, प्यारे मेरे बच्चे, आगे एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर की यदि मैं बात करूं, एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर की, तो बेटा एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में एक चीज ध्यान रखनी है, product of number of electrons and number of holes जो है वो किसके इक्वल होगा, इंट्रिंसिक चार्ज कैरियर के स्क्वायर के इक्वल, ठीक है, मतलब एन आई स्क्वायर के इक्वल, है ना, एन आई स्क्वायर के इक्वल, ये बात ध्यान रखेंगे। सौम्या सैनी जी बेटा एक बार आप देखें, है ना। उसके बाद में बेटा जो करंट होती है ना सेमीकंडक्टर में, बेटा जो करंट होती है, जो करंट होती है वो अपन कह सकते हैं इलेक्ट्रॉन के कारण भी होती है और होल के कारण भी होती है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन के कारण भी होती है और होल के कारण भी होती है। बेटा एक चीज ध्यान रखनी है, इलेक्ट्रॉन की मोबिलिटी जो होती है वो होल से ज्यादा होती है। बेटा इलेक्ट्रॉन की मोबिलिटी क्या होती है, होल से ज्यादा होती है। मोबिलिटी का मतलब क्या होता है कि सर होल ज्यादा मोशन करेगा, इलेक्ट्रॉन ज्यादा करेगा या फिर प्रोटॉन ज्यादा मोशन करेगा। मोशन करने की एबिलिटी कह सकते हैं। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है बेटा, ये ध्यान रखना, है ना बेटा मेरे प्यारे बच्चे, ये जो है वो वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना। Mobility of electron is greater than mobility of hole, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है बच्चे। आगे यदि अपन बात करें डायनेमिक रेजिस्टेंस की, तो अपन कह सकते हैं sir del V upon del I, ठीक है, या फिर इसको लिख सकते हैं D V upon D I, D V upon D I, ठीक है बेटा, D V upon D I, ये बात ध्यान रखना। चलो आगे बढ़ते हैं अपन, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। पहले बताइए हैशटैग चमका, प्यारे बच्चों, बागड़े साहब, प्यारे बच्चों मुझे बताइए, जो भी बच्चे मुझे देख रहे हैं, हैशटैग चमका, हैशटैग चमका, हैशटैग चमका, कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें आप, ठीक है। उसके बाद में अपन आगे बढ़ते हैं, इसके बाद में अपन आगे बढ़ते हैं बेटा। आइडियल डायोड है तो आइडियल डायोड के लिए बेटा फॉरवर्ड बाइस में ध्यान रखना, फॉरवर्ड बाइस में सर रेजिस्टेंस कितना होता है, जीरो। मेरे बच्चे आइडियल डायोड के लिए फॉरवर्ड बाइस में रेजिस्टेंस जीरो रहता है और रिवर्स बाइस में जो रेजिस्टेंस रहता है वो कितना रहता है, इनफाइनाइट। रेजिस्टेंस कितना रहता है बेटा, इनफाइनाइट, ठीक है। चलो उसके बेटा, उसके बाद में बेटा हाफ वेव रेक्टिफायर है, यदि, यदि क्या है half wave rectifier, half wave rectifier, तो हाफ वेव रेक्टिफायर में ध्यान रखना बेटा, अपन जितना इनपुट में फ्रिक्वेंसी देंगे उतना ही फ्रिक्वेंसी अपन को आउटपुट में मिलेगा, ठीक है।
जितना फ्रिक्वेंसी अपन इनपुट में देंगे उतना ही फ्रिक्वेंसी अपन को कहां पर मिलेगा, आउटपुट में। मेरे बच्चे आगे यदि अपन बढ़े, फुल वेव रेक्टिफायर में क्या होता है, जितना फ्रिक्वेंसी अपन इनपुट में देते हैं उसका डबल फ्रिक्वेंसी अपन को कहां पर मिलता है, आउटपुट में। तो अपन कह सकते हैं sir F dash equals to two F, F dash equals to two F, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना बेटा, ये बात ध्यान रखना, बहुत शानदार बात कही है मैंने, बहुत शानदार बात कही है, ठीक है। और ये राइटिंग मेरी है, ध्यान रखना, मैंने आपके लिए तैयार किया है बेटा। इसमें इसके अलावा एक और चीज़ ध्यान रखना, फोटो डायोड। फोटो डायोड क्या करता है बेसिकली, फोटो को मतलब लाइट को डिटेक्ट करता है। क्या करता है बेटा, लाइट को डिटेक्ट करता है, जिसमें बेसिकली अपन लाइट देते हैं, ठीक है, तो लाइट को डिटेक्ट करता है। मेरे बच्चे आपने देखा होगा किसी बड़े बड़े मॉल में जो लिफ्ट वगैरह होते हैं या फिर डोर्स वगैरह जो होते हैं वो जो ऑटोमेटिक होते हैं, ठीक है, तो वो बेसिकली फोटो डायोड पे ही काम करते हैं। उसके लिए बेटा आपको एक बात ध्यान रखनी है, एनर्जी जो है वो एनर्जी गैप से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। और एलईडी लाइट एमिंग, एमिटिंग डायोड जिसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है, उसमें क्या होता है, अपन को लाइट मिलती है। उसमें क्या होता है बेटा, अपन को लाइट मिलती है। तो उसके लिए बेटा एनर्जी जो है वो एनर्जी गैप से कम या फिर उसके इक्वल होना चाहिए, ठीक है। तो ये दो चीजें आपको ध्यान रखनी है, वेरी इंपॉर्टेंट है, ये दो चीजें ध्यान रखनी है। फोटो डायोड में जो एनर्जी है बेटा एनर्जी गैप से ज्यादा होना चाहिए, और एलईडी में सर जो एनर्जी है वो एनर्जी गैप से कम होना चाहिए, क्योंकि इसमें अपन को लाइट मिलती है और इसमें लाइट अपन देते हैं, ठीक है। क्लियर? राइटिंग अच्छी है, thank you so much बेटा, thank you so much. चलो चलो भाई, चलो चलो, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं मेरे प्यारे बच्चों, मेरे प्यारे बच्चे आगे बढ़ते हैं। क्या ऐसा इलेवेंथ का भी रिवीजन होना चाहिए, मुझे बताइए? इलेवेंथ क्लास का भी ऐसा रिवीजन होना चाहिए फॉर्मूले के थ्रू, ठीक है। यदि आप चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, ठीक है। तो लॉजिक गेट्स, लॉजिक गेट्स, ठीक है बेटा, लॉजिक गेट्स में आपको ध्यान रखना है, लॉजिक गेट्स में आपको ध्यान रखना है। नॉट गेट है तो सर उसके लिए बुलियन जो एक्सप्रेशन रहता है y equals to A bar. यदि इनपुट में जीरो देंगे तो अपन को आउटपुट में वन मिलेगा, इनपुट में वन देंगे तो आउटपुट में जीरो मिलेगा, ठीक है बेटा। उसके बाद में मेरे बच्चे और गेट के लिए A plus B, and gate के लिए A dot B, nor gate के लिए not plus और होता है, ठीक है, not plus और होता है। तो और का क्या होता है, ए प्लस बी और नॉट के लिए ऊपर बार लगा देंगे। बेटा नैंड गेट किससे बनता है, not plus and से। एंड का क्या होता है, ए डॉट बी और नॉट के लिए अपन ऊपर बार लगा देंगे। मेरे प्यारे बच्चे डी मॉर्गन्स लॉ आपको पता होना चाहिए, ए डॉट बी का बार है तो डॉट प्लस में बदल जाता है और प्लस है तो डॉट में बदल जाता है, और बेटा ऊपर का ये जो बार है वो दोनों में ब्रेक हो जाता है, A bar plus B bar, है ना। मेरे बच्चे ए प्लस बी का बार है तो ये हो जाएगा प्लस किसमें, डॉट में, और A bar dot B bar, है ना। यदि किसी पे डबल बार लगा हुआ है तो उसका मतलब कुछ नहीं है, मतलब सेम का सेम हो जाएगा। ए पे डबल बार लगा हुआ है तो वो ए हो जाएगा, बी पे डबल बार लिखा हुआ है तो बी हो जाएगा, है ना। Hashtag clear. Piyush Sharma ji बिल्कुल बेटा यही कोशिश की जा रही है, पीयूष शर्मा जी बिल्कुल यही कोशिश की जा रही है, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो भी नहीं सकता कुछ, ठीक है। तो ये हो गया आपका सेमीकंडक्टर भी। आप कैसा महसूस कर रहे हैं बेटा बताओ मुझे, मेरे प्यारे बच्चे आप कैसा महसूस कर रहे हैं मुझे बताइए, मुझे बताइए, ठीक है। सेमीकंडक्टर भी हो गया है। अब अपन ऐसे करते हैं, पाँच मिनट का ब्रेक रखते हैं। अब स्टार्ट करते हैं बेटा रे ऑप्टिक्स। क्या स्टार्ट करते हैं? रे ऑप्टिक्स, ठीक है। आपकी अपनी रे ऑप्टिक्स, मेरी अपनी रे ऑप्टिक्स, सबकी अपनी रे ऑप्टिक्स, ऑप्टिक्स स्टार्ट करते हैं, ठीक है। आपको पता है ऑप्टिक्स कितना वेटेज रखती है और कितनी शानदार यूनिट है। तो सबसे पहले ऑप्टिक्स में बेटा रे ऑप्टिक्स स्टार्ट कर रहे हैं, और रे ऑप्टिक्स में बेटा आपको पता है angle I equals to angle R कहाँ पे होता है बताइए, रिफ्लेक्शन में या रिफ्लेक्शन में? मास्टर ये तो होता है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट में, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट में, ठीक है। मतलब कि जितने से आई है उतने से ही जाएगी। इंसिडेंट एंगल और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन जो होता है वो क्या होता है बेटा, इक्वल। मेरे बच्चे, मेरे प्यारे बच्चे, एक चीज ध्यान रखनी है आपको लाइफ में, दो मिरर कभी भी किसी एंगल पे इंक्लाइंड हो, जो कि मैं बेसिकली कह रहा हूं थीटा एंगल, और उनके बीच में कहीं पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ है और आपको नंबर ऑफ इमेजेस पूछ ले, तो मेरे बच्चे आपको कुछ नहीं करना है, 360 डिग्री अपॉन थीटा ये फॉर्मूला अप्लाई कर लेना, है ना, 360 डिग्री अपॉन थीटा। बेटा एन क्या है, एन एक नंबर है, यदि एन इवन आता है, इवन बोले तो टू फोर एट ऐसा, तो बेटा नंबर ऑफ इमेजेस जो है वो एन माइनस वन के इक्वल होगा। जैसे मान ले एन आता है फाइव, ठीक है, फाइव फाइव कैसा है, ऑड है, है ना, ऑड है, ठीक है सर, ऑड है तो क्या करना है मैं अभी बताऊंगा। मान ले सिक्स आता है, कैसा आता है सिक्स, तो सिक्स क्या है, इवन है, तो नंबर ऑफ इमेजेस क्या होगी फाइव, एन माइनस वन करना नंबर ऑफ इमेजेस के लिए, ठीक है बेटा। मेरे प्यारे बच्चे आगे यदि अपन बात करें, मान लो कि एन ओड आता है तो क्या करेंगे, तो बेटा एन यदि ओड आता है तो जितना एन है उतना ही क्या है नंबर ऑफ इमेजेस, ठीक है, ये बात ध्यान रखना मेरे बच्चे, मेरे प्यारे बच्चे, ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। यदि मान लो कि सर एन ओड आता है और जो ऑब्जेक्ट है वो बाइसेक्टर पे प्रेजेंट है, ठीक है, कहाँ पे प्रेजेंट है, बाई सेक्टर पे, बिल्कुल ठीक इन दोनों मिरर के बीच में। तो उस कंडीशन में सर, उस कंडीशन में आपको एन ऑड आने के बावजूद एन माइनस वन करना है, ठीक है, नंबर ऑफ इमेजेस निकालने के लिए। जो मैंने बोला उसको वापस ध्यान से सुनना, मैं वापस बोल रहा हूँ मेरे बच्चे, यदि एन इवन आता है तो नंबर ऑफ इमेजेस के लिए क्या करेंगे, एन माइनस वन करेंगे। ऑड आता है, ठीक है, और बाई सेक्टर पे प्रेजेंट नहीं है ऑब्जेक्ट, तो आपको नंबर ऑफ इमेजेस के लिए क्या करना है, जितना एन आ रहा है उतना ही नंबर ऑफ इमेजेस है। यदि ऑब्जेक्ट बाई सेक्टर पे है, ठीक इन दोनों मिरर के बीच में प्रेजेंट है, तो नंबर ऑफ इमेजेस निकालने के लिए क्या करना है, एन माइनस वन, ठीक है। ऑड के केस में दो केस है, ध्यान रखना, ठीक है बेटा। हैशटैग क्लियर, चमका, ओके। मेरे प्यारे बच्चे आगे ध्यान रखना है, जो फोकल लेंथ होती है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर की हाफ होती है। Focal length is the half of radius of curvature. मेरे बच्चे इसके बेस पे अपन कह सकते हैं radius of curvature is double of focal length. प्यारे बच्चे क्या इसको ऐसे कह सकता हूँ, R equals to two F, R equals to two F कह सकता हूँ, कह सकता हूँ ना, बिल्कुल कह सकता हूँ, है ना। चलो आ जाओ भाई, भाई लोग आ जाओ, सब लोग आ जाओ मेरे प्यारे बच्चों, जल्दी से आ जाइए आप जो भी बच्चे क्लास देख रहे थे। प्यारे बच्चों आगे यदि अपन बात करें मिरर FORMULA, कौन सा FORMULA, mirror FORMULA, one upon F equals to one upon V plus one upon U. ध्यान रखना प्लस होता है, एफ क्या है फोकल लेंथ, वी क्या है इमेज डिस्टेंस, you क्या है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। मेरे प्यारे बच्चे ये क्या है लीनियर मैग्निफिकेशन, लीनियर मैग्निफिकेशन है ना, लीनियर मैग्निफिकेशन, लीनियर मैग्निफिकेशन। बेटा आपको लाइफ में कोई भी पूछ ले कि लीनियर मैग्निफिकेशन मिरर के लिए क्या होने वाला है, तो बेटा m equals to minus V upon U equals to H I upon H O, height of image upon height of object. बेटा ये लाइफ में ध्यान रखना है ना बेटा, ठीक है बेटा। Good afternoon, good afternoon, good afternoon guys. प्यारे बच्चों लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन क्या होता है, sine I upon sine R equals to refractive index, है ना, कांस्टेंट होता है एक्चुअल में, उसी को अपन क्या कहते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। बेटा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, speed of light upon speed of, sorry, speed of light in vacuum upon speed of light in medium. बेटा ये ध्यान रखना है ना, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। सी क्या होता है बेटा मेरे बच्चे, मेरे प्यारे बच्चे, सी होता है थ्री मल्टीप्लाई टेन की पावर एट, थ्री मल्टीप्लाई टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड, ठीक है, स्पीड ऑफ लाइट। बेटा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, mu equals to V one upon V two, मतलब अपन कह सकते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो होता है वो स्पीड ऑफ लाइट का क्या है, रेशियो इन डिफरेंट मीडियम्स, ठीक है। अब एक और चीज मेरे को बतानी है, एक और चीज मेरे को बतानी है, वो क्या है, इधर देख, जैसे मैंने लिखा refractive index of second medium with respect to first medium, तो इसको अपन ऐसे लिख सकते हैं mu two upon mu one, ठीक है। अब म्यू टू क्या है बेसिकली, म्यू टू है sir speed of light in vacuum upon speed of light, speed of light in vacuum upon में speed of light in second medium, ठीक है, अपॉन में। म्यू वन क्या है, speed of light in vacuum upon में speed of light in medium one. तो बेटा यहाँ पे सी से सी कट हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा V one upon V two, ठीक है। अब इसी को आप क्या लिख सकते हैं, आपको पता है बेटा, आपको क्या पता है, इधर देखें, आपको पता है speed of light equals to होता है एफ लैम्डा, ठीक है, एफ लैम्डा। बेटा ध्यान रखना जो फ्रिक्वेंसी है वो मीडियम पे डिपेंड नहीं करती है, ठीक है, मीडियम पे डिपेंड नहीं करती है। तो जो फ्रिक्वेंसी है does not depend upon medium, does not depend upon medium. तुम लोगों को क्या ये स्लाइड सही है बताओ, does not depend on upon medium. प्यारे बच्चों ये नोट सही है क्या तुम लोग बताओ मुझे, चाहिए तो टेलीग्राम पे डाल दूंगा, नहीं चाहिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तुम लोगों को चाहिए क्या नोट्स हैं? नेहा ठाकुर जी ये बात आप बच्चों से पूछें बेटा, बच्चे बताएंगे आपको। नेहा जी आप बच्चों से पूछे बेटा, बच्चे बताएंगे आपको। बच्चों से पूछें आप, बच्चे बताएंगे आपको, है ना। नीट में ट्वेल्थ का सेगमेंट मैंने पढ़ाया था अभी ऐप पे, नीट में 25 क्वेश्चन आए थे ट्वेल्थ के, उसमें से 18 क्वेश्चन मेरे नोट्स में से थे, है ना। तो प्यारे बच्चों ये बात ध्यान रखना, ये बात ध्यान रखना, v मतलब स्पीड और लैम्डा वेवलेंथ ये मीडियम पे डिपेंड करते हैं। तो यहाँ पे v1 की जगह लिख सकते हैं f lambda one upon f lambda two, ठीक है। तो बेसिकली ये क्या हो जाएगा lambda one upon lambda two. ये एक सार है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का। इस सार को आपने देख लिया तो आपकी जीवन, जीवन तो सेट मैं नहीं कह सकता, ठीक है, लेकिन आत्मा तृप्त हो जाएगी, ठीक है। इस सार को देख लिया तो आपको मजा आ जाएगा। क्या आ जाएगा आपको मजा। हैशटैग चमका, hashtag guys clear, got it. Hello hello guys, प्यारे बच्चों क्लियर है? ये कौन है बातें कर रहे हैं आपस में? ये बातें क्यों कर रहे हो भाई लोग? बेटा बातें ना करें आप।
प्यारे बच्चों बातें ना करें आप। हम्म, इधर देखो, तो ये चीजें आप ध्यान रखना, ये चीजें आप ध्यान रखना। उसके बाद में नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ठीक है। उसके बाद में बेटा जी ये चीज तो आप ध्यान रखनी है, लेटरल शिफ्ट। देखो शिफ्ट दो तरह के हो सकते हैं ग्लास स्लैब से, एक लेटरल शिफ्ट हो सकता है। लेटरल शिफ्ट में आपको ध्यान रखना है टी साइन ब्रैकेट के अंदर I minus R upon cos R. T क्या है? थिकनेस। टी क्या है बेटा? Thickness of the slab. Apparent depth पूछता है आपको, एपेरेंट डेप्थ कभी भी निकालना है तो रियल डेप्थ अपॉन म्यू कर दो, ठीक है बेटा। कभी कभी क्या होता है, ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है वैसे, कभी कभी क्या लॉन्गिट्यूडिनल शिफ्ट, तो उसके लिए क्या करोगे, T minus sorry T bracket के अंदर one minus one by mu, ठीक है। टी क्या है? थिकनेस। बेटा टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन जो होता है, टोटल इंटरनल जो रिफ्लेक्शन होता है उसमें ये ध्यान रखना, sine I C equals to one by mu, ये FORMULA है किसका? क्रिटिकल एंगल का। क्रिटिकल एंगल क्या होता है? वो इंसिडेंट एंगल जिसपे एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन कितना हो जाए 90 डिग्री, ठीक है। बेसिकली उस कंडीशन को अपन बोलते हैं ग्रेजिंग इमरजेंस। क्या बोलते हैं बेटा? ग्रेजिंग इमरजेंस, ठीक है। मेरे प्यारे बच्चे यदि मैं बात करूं टी आई आर की, तो टी आई आर में के लिए दो शर्तें हैं। एक तो रे ऑफ लाइट जो है वो क्रिटिकल एंगल से ज्यादा एंगल पे इंसिडाइज होनी चाहिए, दूसरी डेंसर से रेयरर में होनी चाहिए, ठीक है। तो दो शर्तें हैं, तो टी आई आर को भी आपको ध्यान रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये बात आपको दिल और दिमाग में बसा लेनी, ठीक है। मेरे प्यारे बच्चे आगे बढ़ते हैं। प्रिज्म में incident angle plus emergent angle equals to prism angle plus angle of deviation, मतलब I plus E equals to A plus del, ये ध्यान रखना है रिलेशन, ठीक है। प्रिज्म एंगल जो है R one plus R two के इक्वल है। प्रिज्म एंगल किसके इक्वल होगा? R one plus R two के इक्वल होगा, ठीक है। उसके बाद में सर यदि अपन बात करें, उसके बाद में यदि अपन बात करें तो मिनिमम डेविएशन की कंडीशन में आपको एक ध्यान रखना है, इंसिडेंट एंगल एमरजेंट एंगल के इक्वल होगा और आर वन किसके इक्वल होगा? Are to के इक्वल होगा, ठीक है। आर वन किसके इक्वल होगा? Are to के इक्वल होगा। तो उस कंडीशन में आपको पूछे कि सर प्रिज्म जो है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है, तो आपको ये FORMULA लगाना है साइन ब्रैकेट के अंदर A plus del M upon two और अपॉन में sine A by two. A क्या है? प्रिज्म एंगल। ए क्या है बेटा? प्रिज्म एंगल, ठीक है। ए क्या है? Angle of prism, angle of prism. Del M का, एम का मतलब क्या है? मिनिमम डेविएशन, मिनिमम डेविएशन, ठीक है।
मिनिमम डेविएशन। और for small angle, small angle के लिए ध्यान रखेंगे सर, मिनिमम डेविएशन यदि आपको निकालना है बेटा, स्मॉल एंगल के लिए यदि आपको मिनिमम डेविएशन निकालना है तो आपको ये FORMULA लगाना है mu minus one multiply A, A prism angle है, म्यू क्या है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। डिस्पर्जन में आप ध्यान रखेंगे एक कॉची रिलेशन, वो क्या होता है, mu equals to A plus B by lambda square. मतलब अपन कह सकते हैं ए और बी कांस्टेंट है तो म्यू जो है वो लेमडा के क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, ठीक है। तो सर जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा उसका वेवलेंथ कम, जिसका वेवलेंथ ज़्यादा उसका म्यू कम, ठीक है। जैसे आप देख रहे हैं रेड की वेवलेंथ क्या होती है, ज़्यादा, ठीक है, तो वॉयलेट से ज़्यादा होती है, ठीक है। तो रेड का म्यू जो है वो वॉयलेट से क्या होगा, कम होगा, और वॉयलेट का म्यू जो है वो ज़्यादा होगा रेड से, ठीक है। ये रिलेशन आप देख सकते हैं, तो इसको ध्यान रखेंगे, इसको आप ध्यान रखेंगे। दो चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई है। इसी प्रकार अपन कह सकते हैं बेटा del of red is less than del of violet से, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस भी यहाँ पर लिखे हुए हैं, इंपॉर्टेंट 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 कुछ क्वेश्चंस भी लिखे हुए हैं, तो इनको भी ध्यान रखेंगे, इनको भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। हैशटैग क्लियर प्यारे बच्चों, प्यारे बच्चों बातें ना करें आप, चलो। Thank you so much Archana ji कह रहे हैं थैंक यू सो मच, आप सभी का थैंक यू सो मच बेटा जी, ठीक है। बस आप पढ़ते रहें, हम ऐसे ही मेहनत करते रहेंगे। आगे बढ़ते हैं। एंगुलर डिस्पर्जन में बेटा ध्यान रखना है आपको, एंगुलर डिस्पर्जन में आपको ध्यान रखना है del V minus del R, ठीक है, del V minus del R. मान लो एंगल ऑफ डेविएशन नहीं दे रखा है वॉयलेट और रेड का, तो आप एंगुलर डिस्पर्जन कैसे निकालेंगे, तो आपको वी का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाल के माइनस कर देना है रेड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और मल्टीप्लाई कर देना है प्रिज्म एंगल, ठीक है। उसके बाद में बेटा डिस्पर्सिव पावर, इसके फॉर्मूले आप देख सकते हैं, ठीक है। डिस्पर्सिव पावर निकालनी है तो sir del V minus del R upon करके, del V minus del R निकाल के डेल वाई से क्या कर देना, डिवाइड कर देना, ठीक है। डेल वाई मतलब डेविएशन फॉर येलो, और ये नहीं दे रखा है तो आप क्या कर सकते हैं सर, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वॉयलेट का निकाल के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रेड को माइनस कर देना और डिवाइड कर देना सर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स येलो का निकाल के माइनस वन, ठीक है। क्योंकि बेसिकली आपको पता है, आपको ये पता है सर डेल और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में मैंने एक रिलेशन बताया था, क्या बताया था, del equals to mu minus one, mu minus one multiply में ए, ठीक है। कहाँ गया, ये रहा, ये देखें आप, del M equals to mu minus one और मल्टीप्लाई में ए, ठीक है। ए से ए तो बेसिकली कट हो जाएगा और यहाँ पर क्या बचेगा, म्यू माइनस वन, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखेंगे और ये भी ध्यान रखेंगे। कभी कभी क्या है, वॉयलेट का नहीं देता है तो ब्लू का दे देता है, तो डिस्पर्सिव पावर निकालनी तो ब्लू का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स माइनस रेड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अपॉन में येलो का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स माइनस वन, ठीक है। तो ये तीनों फॉर्मूले ध्यान रखेंगे, बहुत अच्छे फॉर्मूले हैं, बहुत शानदार, ठीक है। चलो भाई मेरे प्यारे बच्चों, आपको स्फेरिकल सरफेस के थ्रू कभी भी रिफ्रैक्शन पूछे या फिर रिफ्रैक्शन दे रखा है स्फेरिकल सरफेस के थ्रू, तो ये FORMULA अप्लाई करना है आपको, mu two upon V minus mu one upon U equals to mu two minus mu one upon R, ठीक है। लेंस मेकर FORMULA ध्यान रखना है, फोकल लेंथ यदि निकालनी है तो one upon F equals to mu minus one refractive index minus one upon में one upon R one minus one upon R two. R one और are to क्या है, रेडियस ऑफ कर्वेचर्स, ठीक है, या रेडियाई ऑफ कर्वेचर, प्लूरल, प्लूरल है ना, प्लूरल कह सकते हैं अपन। मेरे बच्चे, मेरे प्यारे बच्चे, लेंस FORMULA क्या होता है, लेंस FORMULA क्या होता है, मिरर FORMULA क्या है, one upon F equals to one upon V plus one upon U, ठीक है। तो लेंस FORMULA क्या होगा, one upon F equals to one upon V minus one upon U, वहां पे प्लस आता ना, इधर माइनस आता, ठीक है। इसके अलावा बेटा मैग्निफिकेशन भी ध्यान रखना है इसका। मैग्निफिकेशन क्या होता है इसमें, plus V upon U, plus V upon U, और वो सेम होता है H I upon H O, H I upon H O, ठीक है। तो लगभग सारे फॉर्मूले मैं कवर कर रहा हूं। पहले बताइए इतना क्लियर है या नहीं है? हैशटैग क्लियर बेटा, मेरे प्यारे बच्चों, हैशटैग क्लियर, गॉट it प्यारे बच्चों, गॉट it. चलो आगे बढ़ते हैं अपन, आगे बढ़ते हैं। अब बेटा power of lens, power of lens, ठीक है, power of common man, power of lens देख लेते हैं। पावर ऑफ लेंस जो है बेटा वो रेसिप्रोकल है फोकल लेंथ के, है ना। जब मीटर में दे रखा हो तो ये अप्लाई कर सकते हैं, सेंटीमीटर में हो तो हंड्रेड अपॉन एफ, ठीक है। अब बेटा दो लेंस यदि कांटेक्ट में है तो आपको इक्विवेलेंट फोकल लेंथ इस टाइप में निकाल सकते हैं, इक्विवेलेंट पावर इस टाइप में निकाल सकते हैं, P equals to P one plus P two. अब माइक्रोस्कोप देखते हैं ना, क्या देखते हैं, माइक्रोस्कोप। मेरे प्यारे बच्चों अब देखते हैं अपन माइक्रोस्कोप। हाँ अब माइक्रोस्कोप देखते हैं। माइक्रोस्कोप में मैग्निफिकेशन आप ऐसे निकाल सकते हैं, one plus D by F. F क्या है, फोकल लेंथ, डी क्या है, डी ध्यान रखना sir least distance of distinct vision, ठीक है, least distance of distinct vision. अब ये क्या है, ये है कि बेटा, अ, डिस्टिंक्ट विजन की लीस्ट डिस्टेंस, ठीक है, मतलब कि अपन को मिनिमम कितने डिस्टेंस पे क्लियर दिखाई दे रहा है, है ना।
वो कौन सी मिनिमम डिस्टेंस है जिसपे अपन को क्लियर दिखाई दे रहा है? तो बेसिकली कैपिटल डी का मतलब क्या है? Least distance of distinct vision, ठीक है। तो मैग्निफिकेशन सिंपल माइक्रोस्कोप के लिए ध्यान रखेंगे M equals to one plus D by F, F focal length है और डी मैंने अभी बता दिया। यदि बेटा फाइनल इमेज डी पे बने तो मैग्निफिकेशन आपको ये यूज लेना है, ठीक है, सिंपल माइक्रोस्कोप के लिए। और मान लो कि सर फाइनल इमेज बने आपकी इन्फिनिटी पे, कहां पे बने? इन्फिनिटी पे, तो उस कंडीशन में आपको मैग्निफिकेशन इस फॉर्मूले से निकालना है डी बाई एफ से, डी बाई एफ से। मेरे प्यारे बच्चे, यदि फाइनल इमेज डी पे बने तो ये FORMULA लगाना है, यदि फाइनल इमेज इनफाइनाइट पे बने तो ये FORMULA लगाना है। समझ गए? क्लियर बेटा? Hashtag clear. Sadia Khan, thank you so much, thank you so much. चलो तो ये चीजें ध्यान रखना, ये चीजें ध्यान रखना। चलो आगे बढ़ते हैं अपन, अब आगे बढ़ते हैं बेटा, आगे बढ़ते हैं। अब सर देख लेते हैं कंपाउंड माइक्रोस्कोप के लिए, ठीक है बेटा। कंपाउंड माइक्रोस्कोप के लिए मैग्निफिकेशन आपको पूछे तो माइनस में V naught upon U naught bracket के अंदर one plus D by F E, ठीक है। इसमें आपको पता है दो लेंस होते हैं, क्या होते हैं? दो लेंस होते हैं, एक तो होता है ऑब्जेक्ट लेंस, दूसरा होता है आई पीस, ठीक है। क्या होता है? आई पीस। तो एफ ई का मतलब क्या है? Focal length of eye piece. V naught और you not का मतलब क्या है? Object distance and image distance of object lens, है ना। तो ये ध्यान रखना मेरे बच्चों। एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप की भी आप कुछ चीजें देख लें। यदि आपको मैग्नीफाइंग पावर पूछता है नॉर्मल एडजस्टमेंट के लिए तो वो होगी sir minus F naught upon F E. F naught क्या है? Focal length of object lens. F E क्या है? Focal length of eye lens. मेरे प्यारे बच्चे आगे यदि अपन बात करें, फाइनल इमेज मान लो कहां पर बनती है? Least distance of distinct vision, मतलब कैपिटल डी पे। तो उस कंडीशन में आपको मैग्निफिकेशन क्या निकालनी है टेलीस्कोप के लिए, टेलीस्कोप की कौन सा? एस्ट्रोनॉमिकल। तो उस कंडीशन में माइनस में F naught upon F E bracket के अंदर one plus F E upon D, ठीक है। तो इस कंडीशन में ये अप्लाई करना है। बाकी एफ नॉट और एफ ई का मतलब मैंने आपको बता दिया, डी का मतलब भी मैंने बता दिया। इस क्लास को बार बार देखें, चीजों को आप रिवाइज करें तभी चीजें होगी। बाकी मैंने पूरा रिवाइज करवा दिया है। उसके बाद में लास्ट एंड फाइनल चैप्टर, पहले बताइए ऑप्टिक्स कैसा लगा, रे ऑप्टिक्स कैसा लगा बेटा? मेरे प्यारे बच्चों रे ऑप्टिक्स आपको कैसा लगा बताइए। सारे फॉर्मूले मैंने रिवाइज करवा दिए आपके, सारे फॉर्मूले मैंने रिवाइज करवा दिए, ठीक है। अब आपका है वेव ऑप्टिक्स, अब आपका है वेव ऑप्टिक्स, ठीक है, last and final chapter twelfth का, ठीक है। मैंने फर्स्ट चैप्टर से लेकर नौ चैप्टर तक बेटा नहीं, फर्स्ट चैप्टर से लेकर आठ चैप्टर तक मैंने पार्ट वन कवर किया था, जिसकी वीडियो यदि आपने नहीं देखी तो प्लेलिस्ट में जाके आप देखें, बुक सॉल्यूशन वाले प्लेलिस्ट में। मेरे बच्चों आज था फॉर्मूले की पार्ट टू, ठीक है, जिसमें मैंने चैप्टर नाइन से लेकर चैप्टर फोर्टीन तक कवर किए हैं। अब नेक्स्ट चैप्टर, नेक्स्ट फॉर्मूला की क्लास आने वाली है जिसमें अपन इलेवंथ में करेंगे ना, इलेवंथ में पार्ट वन और फिर इलेवंथ में पार्ट टू, है ना। तो इलेवंथ भी यदि आप चाहते हैं, ये कौन है, गाली कौन बोल रहे हैं आपस में बेटा, कौन है ये मुझे बताइए, मैं इसको ब्लॉक ठोक देता हूं प्यारे बच्चों। हाँ चलो आगे बढ़ते हैं बेटा, अब आगे बढ़ते हैं। अब अपन करते हैं वेव ऑप्टिक्स। वेव ऑप्टिक्स में बेटा इंटरफेरेंस क्या होता है ये देख लो आप। Superposition of wave of equal frequency and constant phase difference, ठीक है, तो ये चीज ध्यान रखेंगे मेरे बच्चे। यदि आपको रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड पूछता है तो ये FORMULA अप्लाई कर सकते हैं आप, रूट में A one square plus A two square plus two A one A two cos phi. Phi क्या है, फेज डिफरेंस। फाई क्या है बेटा, फेज डिफरेंस, ठीक है। तो ये चीज आप ध्यान रखेंगे। एक जगन्नाथ क्या हुआ, चलो एक मिनट रुको रुको रुको। हाँ तो ये FORMULA आप लगा सकते हैं मेरे प्यारे बच्चों। रिजल्टेंट इंटेंसिटी पूछे तो I one plus I two plus two root में I one I two cos phi, ठीक है। अब इंटरफेरेंस आपको पता है दो टाइप के होते हैं, एक तो कंस्ट्रक्टिव, दूसरा डिस्ट्रक्टिव। Thank you बेटा अर्चना जी, thank you. मेरे प्यारे बच्चों कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो, कैसा इंटरफेरेंस हो, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो, तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में ध्यान रखना फेज डिफरेंस जो है टू एन पाई होता है, जहां पर अपन कह सकते हैं sir zero two pi four pi etcetera इस टाइप का आएगा। बेटा पाथ डिफरेंस की यदि मैं बात करूं तो पाथ डिफरेंस क्या आता है, del x equals to n lambda, ठीक है, कंस्ट्रक्टिव के लिए, जो कि बेसिकली जीरो लैम्डा टू लैम्डा इस टाइप का आएगा, ठीक है। बेटा मैक्सिमम इंटेंसिटी यदि निकालनी है आपको किसमें, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में, तो A one plus A two का स्क्वायर कर सकते हैं आप, होल स्क्वायर कर सकते हैं, या सर आप कर सकते हैं रूट में I one plus root में, रूट में I one plus root I two का होल स्क्वायर, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट है ये, ध्यान रखना बच्चे, ये जो है वो वेरी इंपॉर्टेंट है मेरे प्यारे बच्चे, ये जो है वो वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, ठीक है। इसके अलावा यदि आगे बढ़े अपन, वाई डी एस सी कंस्ट्रक्टिव का मैंने बता दिया, तो डिस्ट्रक्टिव का आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे या फिर उसको कॉपी से रिवाइज करेंगे, लगभग इसका बिल्कुल उल्टा है, ठीक है।
तो उसके बाद में प्यारे बच्चे वाईडीएससी की बात करें यदि अपन, यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, उसमें बेसिकली पोजीशन पूछता है एंथ फ्रिंज की, ठीक है, ऑन द स्क्रीन. यदि ब्राइट फ्रिंज हो तो आपको यूज करना है sir N lambda D upon small D. Capital D क्या है? कैपिटल डी है बेटा distance of screen and slit, small D क्या है? डिस्टेंस ऑफ टू स्लिट, ठीक है। डार्क फ्रिंज की पोजीशन पूछता है अपन को, तो अपन सर ऐसे निकाल सकते हैं two N minus one upon में two lambda D upon two, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। लैम्डा डी अपॉन डी है यहाँ पर, लैम्डा डी अपॉन डी है यहाँ पर, ठीक है, स्मॉल डी। मेरे प्यारे बच्चे आगे यदि अपन बात करें फ्रिंज विड्थ की, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट FORMULA है मेरे प्यारे बच्चों। फ्रिंज विड्थ का इंपॉर्टेंट FORMULA है beta equals to lambda D upon small D. प्यारे बच्चों आगे आपको शिफ्ट पूछता है, कहां से? सेंट्रल फ्रिंज से शिफ्ट पूछेगा, ठीक है, किसके लिए? थिन सीट के थ्रू। किसके थ्रू बेटा? थिन सीट के थ्रू। तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है, शिफ्ट निकालने के लिए mu minus one multiply T D upon में डी। डी मैंने अभी बताया आपको, स्मॉल डी मैंने बता दिया। टी क्या है? थिकनेस। टी क्या है बेटा? थिकनेस। म्यू क्या है? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। म्यू क्या है बेटा? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है। उसके बाद में सिंगल स्लिट एक्सपेरिमेंट का भी ध्यान रखेंगे आप। A sine theta upon del X, del X आपको पता है पाथ डिफरेंस। ए क्या है सर? अपन कह सकते हैं सर, अ, सिंगल स्लिट है, ठीक है, क्या है? सिंगल स्लिट है, तो उसके बीच का जो गैप होता है, ठीक है, उसी को अपन क्या कहेंगे? ए कहेंगे। और उसके अलावा प्यारे बच्चे मैक्सिमा के लिए आप ध्यान रखेंगे पाथ डिफरेंस एन लेमड़ा, और यहां पर मिनिमा के लिए एक मिनट रुके, यहां पर मैक्सिमा के लिए है two, sorry N lambda, one minute बेटा, वन मिनट है ना। मैक्सिमा के लिए है एन लेमड़ा और मिनिमा के लिए हो जाएगा two N plus one lambda by two, ठीक है, ये हो जाएगा। इसको अपन थोड़ा सा साफ कर देते हैं, रुको एक मिनट। और आज की क्लास कैसी लगी मुझे बताना, ये भी वेव ऑप्टिक्स हो गया है ख़त्म। और आज की क्लास अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में कृपया करके आप क्या दें, रिव्यू दें। और ऐसी ही क्लास इलेवेंथ के लिए भी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, ठीक है, बताइए जल्दी से। प्यारे बच्चों मैंने कहा ऐसी ही क्लास, प्यारे बच्चों ऐसी ही क्लास इलेवेंथ के होनी, होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, जल्दी बताइए, ठीक है। तो आज की क्लास को यहीं पे अपन ख़त्म करते हैं। आप सभी का थैंक यू सो मच। यदि आपने फर्स्ट पार्ट इसका नहीं देखा है तो आप बुक सॉल्यूशन वाले में जाके जरूर देखें, ठीक है। कमेंट सेक्शन में रिव्यू जरूर देना इस क्लास का, हेल्पफुल रही या नहीं रही। थैंक यू सो मच, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। All the very best.